Hello everyone, I welcome you all once again on your own YouTube channel Passport Helpline, जहां पे आपको passport application, documentation, police verification और साथ ही साथ passport और वीज़ा संबंधित बहुत सारे महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशंस दिए जाते हैं। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो कि एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है और जिसको लेकर लोग जो है काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, स्पेशली उस टाइम जब वो जो है अपने री इशू के लिए अप्लाई करते हैं। बेसिकली री इशू मतलब ये होता है वैसे लोग जिनका पहले से ही passport बना हुआ होता है और वो किसी रीज़न से जो है एक नया passport के लिए अप्लाई कर रहे होते हैं। जैसे कि अगर passport आपका एक्सपायर हो जाता है, आपका passport गुम हो जाता है, चोरी हो जाता है, फट जाता है, कुल मिला जुला के वैसा कंडीशन जब आपके पास पहले से ही आपके नाम पे passport इशू हुआ हो और आप किसी रीजन से दोबारा री इशू के लिए passport एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उस कंडीशन में लोगों के माइंड में बहुत सारी बातें चलती हैं, बहुत सारा कंफ्यूजन रहता है, स्पेशली पुलिस वेरिफिकेशन को लेकर। वो ये जानना चाहते हैं कि आखिर जब वो एक फिर से री इशू के लिए अप्लाई करते हैं तो क्या उनका पुलिस वेरिफिकेशन किया जाएगा या नहीं, क्या उनका जो नया passport मिलेगा वो उसी passport नंबर पे मिलेगा। जैसे कि हर passport के साथ एक यूनिक नंबर यहाँ पे दिया हुआ होता है, जो कि आपका जिस तरीके से आपका मोबाइल नंबर बिल्कुल यूनिक होता है, ठीक उसी तरीके से हर passport होल्डर को एक यूनिक passport नंबर दिया जाता है। तो बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि उनका जो नया passport मिलेगा वो क्या दूसरे नंबर का passport होगा या फिर उसी को फिर से इशू कर दिया जाएगा। अब चूंकि मेरा एक बार पुलिस वेरिफिकेशन हो चुका है तभी मेरा passport इशू हुआ था, तो क्या दोबारा फिर से पुलिस वेरिफिकेशन होगा या नहीं होगा। तो गाइज आज के इस वीडियो में आपको तमाम ऐसे ही सवालों के जवाब मिलने वाले हैं बिल्कुल सिलसिलेवार तरीके से। और आज के इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपके मन में सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे अगर आपका जो है री इशू वाला केस है तो। So basically guys, re issue मतलब कि आपके साथ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हुई होगी तभी आप री इशू के लिए जा रहे हैं। अब चूंकि हर passport का वैलिडिटी होता है दस साल तक, मतलब कि आप उसको केवल दस साल तक ही उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप यहाँ मान के चलें कि साढ़े नौ साल तक ही passport का वैलिडिटी होता है, क्योंकि अगर आपका लास्ट छः महीने का अगर आपका वैलिडिटी बच जाता है तो कोई भी कंट्री जो है आपको वीज़ा नहीं देता है, वो अपने देश में आपको घुसने नहीं देगा। कम से कम आपको छः महीने से ऊपर का ही आपके पास वैलिडिटी वाला passport चाहिए। तो ऐसे में आपको जो है साढ़े नौ साल के बाद जो है आपको ज़रूरत होती है अपने passport को रीन्यू करवाने का, री इशू करवाने का। रिन्यू मतलब कि रिन्यूअल, री इशू, वही बात वही हुई। अब यहाँ पे पहला सवाल कि क्या फिर से जो है आ, मुझे डॉक्यूमेंट्स देना होगा, क्या मुझे फिर से अपॉइंटमेंट देना होगा? तो बिल्कुल देना होगा।
यहाँ पे आप याद रखिए, भले आपका पहले से भी passport है, लेकिन आपको वो सारा Process, सारी जानकारी, सारी प्रक्रिया है, आपको फिर से उसी से गुजरनी होगी, क्योंकि 10 साल इनफ होते हैं। 10 साल में इंसान का नेचर, 10 साल में इंसान का बिहेवियर, उसका एड्रेस, उसका क्राइम रिकॉर्ड, बहुत कुछ बदलाव हो सकता है। तो ऐसे में सरकार जो है फिर से पूरी तरीके से सेफ और सिक्योर होना चाहती है, वो आपकी सारी जानकारी फिर से जुटाएगी। मतलब यहाँ पे ये कि वहाँ पे सिर्फ आपको इस बात की इंफॉर्मेशन देनी है कि हाँ जी मेरा passport पहले से बना हुआ है, लेकिन मुझे फिर से रीइशू करवाने हैं, वो आपको एप्लीकेशन में वहाँ पे या आइदर फ्रेश या फिर री इशू, तो आप वहाँ पे री इशू पे सेलेक्ट करेंगे तो जो है आप फिर से आपको वो सारा Process जो है आपको उसके थ्रू जाना पड़ेगा। वहाँ पे होगा क्या कि आपका जो पुराना passport है, अपॉइंटमेंट वाले दिन आपको पुराना passport लेकर जाना होगा और इसको वहाँ से स्टेपल कर देंगे, मतलब ये कि इस passport को कैंसिल करके आपको रिटर्न कर देंगे, क्योंकि इस पे मे भी शायद इस पे वीज़ा वगैरह भी हो सकते हैं जिसको आपको आगे इस्तेमाल पड़े, इसीलिए आपका पुराना passport जो है इसको कैंसिल करके आपको रिटर्न कर देते हैं और आपके नए passport बनाने की जो प्रक्रिया है उसकी शुरुआत कर दी जाती है। आपको फिर से जो है वहाँ पे अपॉइंटमेंट लेना होगा और आपको फिर से आपका प्रेजेंट का जो भी आपका एड्रेस प्रूफ है वहाँ पे आपको वो देना होगा। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको अपना परमानेंट एड्रेस देना होगा, करेंट एड्रेस नहीं, क्योंकि अब सरकार ये आ, समझती है कि जिस बंदे के passport है तो वो भाई दुबई में रहता होगा या फिर कहीं रहता होगा, काम वाम करता होगा, तो उसका करेंट एड्रेस नहीं लिया जाता है। तो आपका जो है फिर से उसी एड्रेस पे जो आपने परमानेंट एड्रेस दिया है वहाँ पे आपका वेरिफिकेशन किया जाता है, पुलिस वेरिफिकेशन। उसके बाद ही जो है आपका passport का जो आपका स्टेटस है उसको आगे इनिशिएट किया जाता है, उस पर विचार किया जाता है। ऐसे में बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि मेरा passport पहले से बना हुआ है तो यार मेरा वेरिफिकेशन क्यों होगा, तो बिल्कुल होगा। आपका फिर से आपके लोकल थाने में आपकी रिपोर्ट जाएगी, वहाँ से आपका जो है आपका सारा डिटेल निकाला जाएगा कि इस बंदे ने कुछ क्राइम व्राइम तो नहीं किया है या फिर जो है इसका एड्रेस तो कुछ चेंज नहीं। अल्टीमेटली ये कि आपको अपना जो एड्रेस है वहाँ पे फिर से रीवेरिफिकेशन करवाना होगा, आपको फिर से जो है उनकी इंक्वायरी का पार्ट बनना ही होगा। यहाँ पे जो है आपको किसी तरीके का कोई भी रियायत नहीं दी जाती है, क्योंकि मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हैं, मुझे उनके कमेंट मिलते हैं और उनका एक कॉमन क्वेश्चन होता है कि सर मेरा passport Re Issue का केस है तो वेरिफिकेशन होगा या नहीं होगा। तो मुझे लगा नहीं यार इस बारे में लोगों को डिटेल तरीके से लोगों को बताना चाहिए कि भाई यहाँ पे भी सारे Process बिल्कुल सेम होते हैं। और दूसरी बात कि आपको जो नया passport मिलेगा वो भी passport का नंबर वो कुछ और होगा, वो आपके पुराने वाले passport से मैच नहीं करेगा। तो ये कंफ्यूजन भी आप दूर कर लें। आप एक तरीके से ये समझ जाए ना कि आपको बिल्कुल एक फ्रेश passport मिलेगा, बिल्कुल नया passport मिलेगा और आपका उस पर जो एड्रेस रहेगा वो भी चेंज रहेगा, क्योंकि अगर आप इतने सालों में कहीं शिफ्ट वगैरह कर गए हैं, किसी नए घर में शिफ्ट कर गए हैं, तो आपका वेरिफिकेशन वहाँ पे होगा। तो इस केस में जो है आपका passport पे जो एड्रेस होता है वो भी उसमें अपडेशन हो सकता है। सो दोस्तों, इससे रिलेटेड अगर आपके मन में कोई और क्वेश्चन है, किसी तरीके का कोई और इशू अगर आप फेस कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, वहाँ से मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें। जय हिंद।